सुमन अपने परिवार में अकेली थी जो कमाती थी। उसका पति किशोर एक नंबर का आलसी और लापरवाह आदमी था। परिवार में सुमन और किशोर के अलावा उसके दो छोटे बच्चे और एक बूढ़ी सास भी थी। इन सब का पेट पालने की सारी ज़िम्मेदारी सुमन पर ही थी। सुमन को बचपन से ही मिट्टी के खिलौने बनाने का बड़ा शौक था। उसके पिता एक कुम्हार थे। उसने मिट्टी के सुंदर सुंदर खिलौने बनाना अपने पिता से ही सीखा था। वो खूब मेहनत से मिट्टी के खिलौने बनाती और फिर उन्हें बेचने जाती। उसकी सास ज़्यादातर बीमार रहती थी। सुमन पूरा दिन काम करके बहुत थक जाती थी, लेकिन किशोर को तो उसकी मेहनत नज़र ही नहीं आती थी। वो पूरा दिन आराम करता और सुमन को हर वक्त खरी खोटी सुनाता रहता था।
ए, भूख लगी है मुझे, जा खाना लेके आ मेरे लिए।
अभी सो के उठे हो और उठते खाना चाहिए तुम्हें? कुछ नहीं बनाया मैंने अभी। गुड़िया ने सब्ज़ी काट दी है, अभी बनाती हूँ थोड़ी देर में।
थोड़ी देर में मतलब मुझे अभी भूख लगी है। ये सब छोड़ और खाना बना कर ला।
अरे पर थोड़ा काम ही तो रह गया है। देखो, खिलौने बस पूरे होने ही वाले हैं। बस इन्हें पूरा कर दूँ, फिर ये धूप में सूखते रहेंगे और मैं खाना बना दूँगी। इतना कहकर सुमन फिर से खिलौने बनाने में लग जाती है। किशोर बहुत नाराज़ हो जाता है। वो गुस्से में सुमन के बनाए हुए खिलौने तोड़ देता है और गुस्से से कहता है,
तुझे एक बार में समझ में नहीं आता क्या? मुझे अभी खाना चाहिए, मतलब अभी चाहिए। सब जानता हूँ मैं। ये खिलौने बेचने के बहाने पूरे गाँव में फिरना होता है तुझे, हैं? सारा काम धाम छोड़ के सुबह सुबह बैठ जाती है मिट्टी का लेकर, हैं?
तो क्या करूँ? तुम्हें तो उठते ही खाना चाहिए, पर वो खाना आएगा कहाँ से? इसके बारे में भी कभी सोचते हो? कमाते धमाते तो कुछ हो नहीं, बस सारा दिन बिस्तर पर पड़े रहते हो। और क्या कहा तुमने? मैं गाँव में फिरती रहती हूँ तो तुम क्यों नहीं करते कुछ काम? वैसे भी घर चलाने के लिए पैसे कमाना तुम्हारा काम है, मेरा नहीं। उठाओ अपनी ज़िम्मेदारी, फिर मैं कहीं नहीं जाऊँगी। सुमन की बातें सुनकर किशोर का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो सुमन को धक्का देकर ज़मीन पर गिरा देता है और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। किशोर मेहनत करना नहीं जानता था, लेकिन सुमन अगर उससे कुछ कह दे तो उसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता था। सुमन की सास को यह सब देखकर बहुत दुख होता था। उन्होंने भी कई बार किशोर को समझाने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सुमन के दोनों बच्चे गुड़िया और राजू अभी बहुत छोटे थे, लेकिन वो अपनी माँ के काम में उसकी मदद करने की पूरी कोशिश करते थे।
सुमन उन दोनों को पढ़ाना चाहती थी, लेकिन ये उसके बस से बाहर था। वो खिलौने बेचकर जो कुछ कमाती थी उससे बस खाने भर का ही इंतजाम हो पाता था। सुमन अब थक गई थी। उसने किशोर के तोड़े हुए खिलौने फिर से बनाने शुरू किए। उसकी आंखों में आंसू थे। ये देखकर उसकी सास ने उससे कहा, मुझे माफ कर दे बेटी, मैंने ही तुझे इस नकारा के पल्ले बांध दिया। मुझे लगा था कि शादी के बाद जिम्मेदारी पड़ेगी तो सुधर जाएगा ये, लेकिन इस नाश पिटे ने तो तेरी जिंदगी भी नरक बना दी। माफ कर दे बेटी, माफ कर दे मुझे। <laughs> सुमन की सास इतना कहकर रोने लगती है। सुमन उसे चुप कराती है और कहती है, कोई बात नहीं माँ जी, किस्मत के आगे किसी की नहीं चलती। बस मुझे खुशी इस बात की है कि मेरे बच्चे और आप तो कम से कम मेरी मेहनत को समझते हो। मेरे लिए इतना ही काफी है। बस भगवान से अब तो यही प्रार्थना है कि किसी तरह इन्हें अक्ल आ जाए और ये अपनी जिम्मेदारियों को समझने लगे। सुमन ने उम्मीद नहीं छोड़ी थी। वो किशोर से झगड़े के बाद भी पूरी मेहनत से खिलौने बनाती है और फिर उन्हें बेचने जाती है। बदकिस्मती से उस दिन तेज बारिश हो जाती है और सुमन के खिलौने बिकने से पहले ही भीग जाते हैं। पानी में भीगने की वजह से खिलौनों का रंग उतरने लगता है और वो बेचने लायक नहीं रहते। सुमन उदास होकर घर वापस आ जाती है। तभी किशोर अपने एक दोस्त के साथ घर आता है। वो नशे में था और लड़खड़ाती जुबान में सुमन से कहता है,
ए सुन, ये मेरा दोस्त है, इसके लिए बढ़िया सा कुछ खाने को लेकर आ। कोई ड्रामा नहीं चाहिए, हैं? समझी? हम यही इंतजार कर रहे हैं, जल्दी से लेकर आ।
किशोर का वो दोस्त पहली बार उसके घर आया था, इसलिए सुमन उसके सामने कुछ नहीं कहती। वो चुपचाप रसोई में चली जाती है, लेकिन वो देखती है कि रसोई में तो कुछ भी नहीं था पकाने के लिए। सारा राशन खत्म हो चुका था। उसका एक भी खिलौना नहीं बिका था उस दिन, इसलिए वो पकाने के लिए कुछ खरीद भी नहीं पाई। वो इस बारे में सोच ही रही थी कि तभी किशोर ने आवाज लगाई और कहा,
ए महारानी, कितने घंटे चाहिए तुझे? जो ला रही है जल्दी लेकर आ।
वो वो राशन नहीं है घर में, कुछ भी नहीं है पकाने को।
फिर शुरू हो गया तेरा नाटक। लगता है अब तुझे मजा चखाना ही पड़ेगा।
किशोर सुमन को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है, लेकिन उससे पहले ही उसकी माँ यानी सुमन की सास बीच में आ जाती है। वो किशोर के गाल पर एक थप्पड़ जड़ देती है और गुस्से से कहती है, मेरी बहू पर हाथ उठाएगा तू? अरे सात जन्म भी लेगा ना तो उसकी जितनी मेहनत नहीं कर पाएगा तू। एक नंबर का नाकारा और बेशरम है तू। वो बेचारी घर भी संभालती है और पैसा कमाने के लिए इतनी मेहनत भी करती है, और तू तू क्या करता है? पूरा दिन बस बिस्तर तोड़ता रहता है, न काम का न काज का, और चला है मेरी बहू पर हाथ उठाने। आखिरी बार कह रही हूं तुझसे, निकल जा मेरे घर से, अभी निकल, चल।
ओहो, तो तुम्हें भी इसने अपने काबू में कर ही लिया माँ। बच्चों को तो पहले ही मेरे खिलाफ सिखा पढ़ा दिया इसने, और अब तुम भी। वाह माँ वाह, आज ये इतनी सगी हो गई कि अपने बेटे को ही घर से निकलने को कह रही हो तुम। ठीक है, जा रहा हूं मैं। मैं अब कभी वापस नहीं आऊंगा। सुन लो कान खोलकर।
किशोर ने नशा किया हुआ था। वो बहुत तेजी से घर से बाहर जाने लगा कि तभी उसका पैर घर की चौखट से टकरा गया और वो मुंह के बल जमीन पर गिर गया। गिरने की वजह से उसके एक हाथ में और मुंह पर गहरी चोट लग गई और वो दर्द से चीखने लगा।
आ, आ, राम रे, हाथ टूट गया रे मेरा, दांत भी दांत भी टूट गया रे।
किशोर को दर्द से तड़पता देखकर सुमन तुरंत उसके पास जाती है। किशोर का दोस्त भी उसे सहारा देता है और दोनों मिलकर उसे बिस्तर पर लिटा देते हैं। फिर किशोर का दोस्त वहां से चला जाता है और सुमन तुरंत डॉक्टर को बुलाकर लाती है। डॉक्टर किशोर की जांच करते हैं और फिर सुमन से कहते हैं,
देखिए, पहली नजर में तो ऐसा ही लगता है कि इनके हाथ की हड्डी टूट गई है, मुंह पर भी काफी गहरी चोट है। आप इनके हाथ का एक्सरे करवा लीजिए, उसके बाद ही मैं कुछ बता पाऊंगा।
डॉक्टर की बात सुनकर सुमन घबरा जाती है। उसके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी। जो पैसे उसने संभाल कर रखे थे वो किशोर पहले ही चुरा चुका था और उन्हीं पैसों से उसने नशा किया था। जब सुमन को कुछ समझ नहीं आता तो वो अपनी सोने के कुंडल अलमारी से निकालती है। उसके पास जेवर के नाम पर बस वही कुंडल थे जो शादी के वक्त उसके पिता ने उसके लिए बनवाए थे। लेकिन अब सवाल किशोर की सेहत का था। उसने एक बार भी नहीं सोचा और अपने कुंडल जाकर गांव के साहूकार को बेच दिए। वहां से उसे कुछ पैसे मिल गए जिससे उसने पहले किशोर के हाथ का एक्सरे करवाया और फिर डॉक्टर से उसका इलाज भी करवाने लगी। वो पहले से भी ज्यादा मिट्टी के खिलौने बनाने लगी। अब उसे न सिर्फ अपना घर चलाना था बल्कि किशोर का इलाज भी करवाना था। सुमन की सास और गुड़िया मिलकर घर के काम करते और किशोर का ख्याल रखते और सुमन पूरा दिन बस मिट्टी के खिलौने बनाती और उन्हें घर घर जाकर बेचती। वो गांव के बाजार में भी अपनी एक छोटी सी खिलौनों की दुकान लगाने लगी। एक दिन उसकी दुकान के पास से गुजर रही एक बच्ची की नजर सुमन के खिलौनों पर पड़ी। वो तुरंत अपनी माँ से बोली, मम्मा देखो ना, ये गुड़िया कितनी सुंदर है, ये गुड़िया चाहिए मुझे। अपनी बच्ची की बात सुनकर उसकी माँ सुमन के सारे खिलौने देखने लगती है और फिर उससे कहती है, अरे वाह, ये खिलौने तो बहुत ही सुंदर है, कहाँ से खरीदती हो इन्हें? नहीं मैडम, मैं इन्हें खरीदती नहीं, इन्हें तो मैंने अपने हाथों से बनाया है। क्या सच कह रही हो तुम? क्या वाकई इन्हें तुमने बनाया है? जी मैडम, सच कह रही हूँ, ये सारे खिलौने मैंने ही बनाए हैं।
वो महिला शहर की एक बड़ी एंटीक शॉप के मालिक की पत्नी थी। उसने तुरंत ही अपने पति को वहां बुलाया और सुमन के सारे खिलौने दिखाए। उसके पति को भी सुमन के सारे खिलौने बहुत पसंद आए। वो दोनों सुमन से उसके सारे खिलौने तुरंत खरीद लेते हैं और फिर वो महिला सुमन से कहती है, तुम नहीं जानती क्या हुनर है तुम्हारे हाथों में। बहुत अच्छा हुआ जो हम इस बार घूमने के लिए गांव चले आए और तुमसे मुलाकात हो गई। जानती हो, शहर में तुम्हारे ये मिट्टी के खिलौने एंटीक पीस के तौर पर बहुत महंगे बिकेंगे। मेरे पति तुम्हें और खिलौने बनाने का ऑर्डर देना चाहते हैं। बोलो, हमारे लिए बनाओगी ऐसे ही सुंदर सुंदर खिलौने? तुम्हें तुम्हारे खिलौनों की पहले से अच्छी कीमत देंगे हम। सुमन हाँ कर देती है। ये उसकी मेहनत और संघर्ष का ही नतीजा था कि आज उसकी कला को पहचान मिलने जा रही थी। सुमन अब भी पूरी मेहनत से खिलौने बनाती थी, लेकिन अब उसे अपने खिलौनों को घर घर जाकर बेचने की जरूरत नहीं थी। एंटीक शॉप का मालिक अच्छे दामों पर उसके सारे खिलौने खरीद लेता था, जिससे सुमन की कमाई अब बहुत अच्छी हो गई। उसने किशोर के साथ साथ अपनी सास का भी बहुत अच्छे से इलाज कराया और अपने दोनों बच्चों को भी वो अब स्कूल भेजने लगी। ये सब देखकर किशोर को अपनी गलतियों का एहसास हो गया। वो हाथ जोड़कर सुमन से बोला।
मुझे माफ कर दे सुमन, मैंने खुद कभी मेहनत नहीं की, इसलिए तेरी मेहनत को भी कभी समझ नहीं पाया। लेकिन अब मैं सुधर गया हूं। मैं वादा करता हूं कि अपनी जिम्मेदारियों को न सिर्फ समझूंगा बल्कि अच्छे से निभाऊंगा भी। हाँ।
किशोर वाकई सुधर गया था। वो खिलौने बनाने और उन्हें शहर तक पहुंचाने में सुमन की मदद करने लगा। सुमन ने भी उसे माफ कर दिया था। सुमन की सास भी अपने परिवार को फलता फूलता देखकर बहुत खुश थी। सुमन भी अब खुश थी, क्योंकि अब वो एक गरीब खिलौने वाली नहीं, बल्कि एक एंटीक डिजाइनर जो बन गई थी।